Team India चमचमाती हुई ट्रॉफी तो जीत गई, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब भारतीय फैंस का दिल पूरी तरह से टूट चुका था। हेनरी क्लासेन ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे, लगा था 30 गेंद पर अब 30 रनों की जरूरत है, Team India मुकाबला हार गई। लेकिन फिर वक्त बदला, जज्बात बदले, कैसे Team India मुकाबला जीत गई, चलिए आपको बताता हूं Team India के जीतने के तीन टर्निंग पॉइंट। पहला है सत्रहवां ओवर, लगा था अब मुकाबला हाथ से निकल गया है। हार्दिक पांड्या के हाथ में गेंद थी और उम्मीद बिल्कुल खत्म हो चुकी थी, लेकिन हार्दिक पांड्या ने बहुत सटीक गेंदबाजी करते हुए हेनरी क्लासेन को ऋषभ पंत के हाथों कैच आउट करा दिया और यहीं से पूरा मामला पलट गया। हेनरी क्लासेन 27 गेंद पर बावन रन बनाकर आउट हो गए और कह सकते हैं यही वो बैकफुट पॉइंट था या कहें यही वो टर्निंग पॉइंट था जहां से Team India की उम्मीदें जगी थी। लेकिन फाइनल मुकाबला अभी भी नहीं हुआ था। अगला ओवर आता है अठारहवां ओवर और ये भी एक टर्निंग पॉइंट है। यहां पर बुमराह ने धारदार गेंदबाजी की और कह सकते हैं सिर्फ चार रन खर्च किए अठारहवें ओवर पर और एक विकेट चटका दिया। मामला पूरी तरह से Team India के पक्ष में आ गया और विकेट किसका गया? मार्को यानसन का, जो अकेले ही कई बार दक्षिण अफ्रीका को बहुत सारे मुकाबले जिता चुके हैं। यानी दूसरा टर्निंग पॉइंट बुमराह का ओवर, सत्रहवें ओवर पर हार्दिक, अठारहवें ओवर पर बुमराह। अब आता है बीसवां ओवर। Team India को जीतने के लिए, बचाने के लिए 16 रन बचाने थे, छह गेंदें थी, छह गेंद तो रोहित शर्मा हार्दिक पांड्या को जिम्मेदारी सौंप चुके थे। पहली गेंद हार्दिक पांड्या ने किया, फुल टॉस गेंद थी, मिलर छक्का मारने का प्रयास किया और उस गेंद पर सूर्य कुमार यादव ने बाउंड्री पर एक ऐसा कैच पकड़ा जिसे दशकों दशक याद रखा जाएगा। जिस तरह से उन्नीस सौ तिरासी world cup में कपिल देव ने विवियन रिचर्ड्स का कैच पकड़ा था पीछे दौड़ते हुए, वो कैच आज भी, आज की जनरेशन भी यूट्यूब पर जाके देखती ना, आने वाले 20 से 30 साल बाद भी सूर्या का ये कैच देखा जाएगा कि किस तरह से Team India मझधार में फंसी थी और सूर्या ने वो जान झोंक कर कैच पकड़ा और उस कैच के बाद Team India पूरी तरह से फ्रंट फुट में आ गई। यानी सत्रहवां ओवर, अठारहवां ओवर और बीसवां ओवर, इन तीन पॉइंटों में पूरी कहानी लिख दी गई Team India की जीत की। और Team India सात रनों से मुकाबला अपने नाम कर ली है। यानी Team India की जीत पर यही तीन टर्निंग पॉइंट थे जहां से Team India के खिलाड़ियों का हौसला बढ़ा। एक वक्त तक था जहां विराट कोहली बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन वो टर्निंग पॉइंट नहीं आया, या कहें वो जोश नहीं पंप हो पाया खिलाड़ियों पर ना फैंस पर। बस रन बने, फिर भी सबके मन में यही था थोड़े कम रन बने। लेकिन यहां से जब चांस थे जीतने के, तो वहां पर South Africa के चांस नब्बे परसेंट थे, Team India के चांस दस परसेंट थे और उस दस परसेंट को हमने हंड्रेड में कन्वर्ट किया। ये हमारी भारतीय टीम है, ये हमारे वो तीन टर्निंग पॉइंट है। फिलहाल आपको सबसे पसंदीदा क्या लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।